क्या आपने कभी एक ऐसे बेकती के बारे में सुना है जिसके अंदर इतनी ताकत है कि वो एक एरोपलेन तक को खीच सकता है और क्या आपने हमारे इंडिया के ही एक ऐसे स्ट्रॉंगेस्ट बेकती के बारे में सुना है जिनकी ताकत देखने के बाद आप भी हैरान हो जाओग जिसमें सबसे पहले हैं लेरी विल्स आर्म्स रैसलिंग के काई बार चैंपिएन रह चुके हैं और यह आर्म्स रैसलिंग वेस्टन कंट्रीज में कितनी ज़्यादा फेमस है यह तो मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है उन्हीं में से एक है लेरी विल्स जिनके नेक्स्ट है ऐलेक्स पोपोविच गाईज ये दुनिया की एक ऐसे स्टॉंगिस्ट वेक्ती है जिनकी थाकत का अंदाजा आप एने देखकर बिल्कुल भी नहीं लगा सकते हैं ये घोडे को अपने कंधों पर रखकर कुछ इस तरह से लेकर चले जाते हैं और इस घोडे को देखने के बाद आप ये मत समझ लेना कि घोडे में कम बजन होगा इस घोडे में 450 क्लो वेट है जिसे एलेक्स अपने कंधों पर रखकर आराम से ले जा रहे हैं इस दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि अपनी ताकत का प्रधासन लोगों के सामने करके दिखाते हैं जैसे इसी बेक्ती को देख लीजे जो कि अपने चेस्ट पर एक चेन को बांध लेता है और फिर उसके बाद जब ये अपने चेस्ट को फुलाता है तो फिर तो ये चेन भी तूट जाती है इसी तरह से इस बेक्ती के अंदर इतनी ताकत है कि ये एक होट बाटर बोटल जिसमें पानी को गर्म करके हम सिकाई करते हैं उसकी रवर कितनी जादा मोटी होती है ये तो आप सभी लोगों को पता ही होगा तो उस बोटल को भी ये बेक्ती अपने मूँ से फुला कर फाड कर देता है एक नॉर्मल व्यक्ती अपनी उंगली को कितना भी लगा ही सकते हैं ऐसे ही एक व्यक्ती और है जो कि अपनी ताकत से इट पत्थर सभी चीजों को तोड़ता चला जाता है और अपने करदन की नीचे दवा कर एक एपल तक को फोड़ सकता है अब गईस पैर से मा काम होगा लेकिन यह प्यक्ति अपनी एक एक में ही पाइप को टेडा कर देता है गाइज आपने इंटरनेट पर हाइच स्पीड पंच की वीडियो तो कभी नगभी जरूर देखी ही होंगे जो कि देखने में ऐसा लगता है जैसे कि यह वीडियो नकली है मतलब कि इतने फास् के में नारियल को ही तोड़ देते हैं इनका हाथ लगते ही नारियल तो ऐसे फूट जाता है जैसे कि वो कोई नारियल नहीं कुछ और ही हो नेक्स्ट है एड़ी हैल गाइस यह वेक्ति धुनिया का सबसे स्ट्रॉंगेस्ट वेक्ति माना जाता है जिसके अंदर इतनी ताकत है कि यह एक प्लेइन तक को कीच सकता है जैसकि आप अभी इस वीडियो में देखे सकते हैं कि इन्हों ने अपने कमर में पीछे प्लेइन में बदे हुई रस्टे को डाला हुआ है और यह सामने से एक मोटी से रस्टे को पकड़कर प्लेन को कीचते हुए ले जा रहे हैं और इसके अलावा ये भारी से भारी weight को भी उठा सकते हैं और उसे एक जगह से ले जाकर दूसरी जगह पर भी रख सकते हैं अब guys इसी बंदे को देख लिजे जो कि इतना जादा strong है कि ये इतने भारी वेट को अपने कंदे पर रखकर उठा लेता है अब लोग मुझे कमेंट करके बताओ कि आप अपने कंदों पर कितना किलो तक वेट उठा सकते हैं नेक्स्ट है वसिली कामोच की यह वेक्ति दुनिया का सबसे स्ट्रॉंगेस्ट थपड मारने वाला वेक्ति है जो कि अ अगर आप इस वाल में एक पंच मारते हैं तो उसके बाद यह मसीन आपको बता देती है कि आपके पंच में कितनी तागत है ऐसे ही जब इसी पंचिक मसीन में यह बंदा पंच मारता है तो उसके बाद तो यह मसीन ही काम करना बंद कर देती है क्योंकि इसका पंच ज्यादा आप आप वैट चूज्ज़ करते होंगे जितना कि आप उठा सकते हैं रेकिन इस ब्यक्ति को देख लेजेए जो कि अपनी लेग की एक्साइ surgeons के लिए कितना से कितना जादा सिधा साधा और कितना सैलेंट होता है यह देखकर आप इसकी ताकत का अंदाज़ा बिनकुल भी नहीं लगा सकते लेकिन एक मौंक में इतनी ताकत होती है कि अगर यह अपना एक पंच पेड़ में मारते हैं तो पेड़ का वो हिस्सा ही तूट जाएगा ऐसे ही आप इसी वीडियो को देख लीजे जिसमें एक मौंक की सर पर दो स्लेप के टोड़े रखे होते हैं और उसके उपर हथोड़ा मार कर इन दोनों टोड़ों को ही तोड़ दिया जाता है फिर भी इस मौंक की सर पर हथोड़े का कोई भी असर नहीं होता है यहाँ पर यह बेक करकर इस तरह से विल्कुल फ्लैग की तरह सीधे हो सकते हैं आप में से सायद ही कोई होगा जो इसे कर पाएगा लेकिन ये वेक्ति इस स्टंड को करने के बाद अपनी ऊपर एक लड़की को भी खड़ा कर लेता है अब इसे पोल पकड़ने के लिए कितनी ज्यादा ताकत लग हैं और इतनी स्ट्रॉंग इटे तोड़ने के बाद भी इनके हाथ से वो एग नहीं फूटता है अब इन्हीं की स्ट्रॉंग इसका एक प्रूफ यह अपने एक उंगली से ही पोसप्स भी लगा सकते हैं हम सभी लोग अपने दोनों हाथों से पोसप्स लगाते हैं लेकिन मौक अपनी एक फिंगर से भी पोसप्स लगा सकता है अब गैस इसी तरह से दुनिया भर में ऐसे बहुत सारे स्टॉंगिस्ट लोग हैं जिन्हें देखने के बाद आप उन्हें देखते ही रह जाएंगे तो क्या इस वीडियो को पार्ट टू बनाया जाए या नहीं यह कमेंड करके जरूर बताना तो गैस मिलते हैं एक और नई इंट्रस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए बाए